ईको गार्डन के गेट के बाहर 69,000 शिक्षक भर्ती में आरक्षण घोटाले को लेकर आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन जारी है। अभ्यर्थियों ने YOGI सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर हमारी मांगे नहीं मानी गई तो 2022 में सरकार को बदल देंगे। उन्होंने यह भी बताया कि विधानसभा का घेराव किया था कि सरकार के कानों में जूं रेंगे, परंतु हम लोगों को कूड़े की तरह फेंक दिया गया। कहीं हम लोगों की कोई सुनवाई नहीं हो रही। मोदी सरकार ने पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया है, उसकी रिपोर्ट है कि 69,000 शिक्षक भर्ती में आरक्षण घोटाला हुआ है, परंतु मोदी और YOGI की सरकार संवैधानिक संस्था की रिपोर्ट लागू नहीं कर रही।
जैसा कि आज सुबह से ही न्यूज़पेपर में जो हम लोगों के फेवर में बातें आई हैं, इनसे हमें थोड़ा बहुत संतोष ज़रूर मिला है, लेकिन पूर्ण रूप से संतुष्टि हमें तभी मिलेगी जब हमारी योग्यता का सम्मान होगा, हमारे लिए प्रेस विज्ञप्ति, नोटिस और सारी चीज़ें सार्वजनिक हो जाएंगी, हमारा लिस्ट जारी हो जाएगा, हम अपना चयन सूची में नाम देख लेंगे और हम लोग को नियुक्ति मिल जाएगा। जैसा कि आयोग की रिपोर्ट एक जायज़ रिपोर्ट थी, सरकार ने मंथन किया इस पर और हम लोग सही पाए गए थे, इसलिए उन्होंने कहा कि हम लोग के हक की मांग जायज़ है और हम लोग यही चाहेंगे कि जैसा कि आश्वासन मिला है एक हफ्ते का, एक हफ्ते के अंदर सारी चीज़ें हो जाएंगी, तो हमें पूरा भरोसा है YOGI जी हमारी योग्यता को सम्मान देकर हमें उचित स्थान तक हमारे विद्यालय में हमें स्थान दे देंगे।
हमारे जो केशव प्रसाद मौर्य जी, जिन्हें हम प्यार से चाचा जी कहते हैं, इस बहकावे में अब ना रहिएगा, क्योंकि अब जो एक हफ्ते बाद आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ ऐसा ना करें कि हमें वो हमें लॉलीपॉप लगे, क्योंकि लॉलीपॉप का दिन गया, हम अब बच्चे नहीं रह गए हैं। क्योंकि सर जी कहते हैं कि हमारा देश राम राज्य है, हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं। बाकी जिसका मतलब होता है कि राम राज्य तभी होगा जब कि कुछ गलत ना हो। गलत तो बहुत जगह हो रहा है। यदि मैं यह कहना चाहता हूँ कि यदि NCBC का रिपोर्ट ना आता तो क्या हमारे संग नया होता, और लड़के इतने जागरूक नहीं होते तो क्या हमें आज जो कि सरकार किसान मुद्दे पे नहीं झुकती थी उसे भी डाइवर्ट करके आके अपने लाइन पे आई हैं। वो हमें भी तब से विश्वास हो गया था नहीं हमारे संग में न्याय होगा। किंतु मैं यह कहना चाहता हूं कि यदि हम आपके, मैंने शिक्षा मंत्री जो कि अब लाइन पे आएंगे, क्योंकि वो कहते हैं कहीं भी उनके गैर जिम्मेदार बयान दे देते हैं। हम चाहते हैं कि सर जो अधिकारी हैं जो कि गलत काम किए हैं, जो कि आगे वाले भर्ती में भी अपने कुछ लाभ कमाने के लिए वो लड़कों का भविष्य खराब कर देंगे। हम जो कि आज 3 साल से इस भर्ती के प्रति संवेदनशील है, जहां हम पूरे अच्छी तरीके से पढ़ सकते थे, हमारा इतना मेंटल टॉर्चर हुआ कि हम आगे की भर्ती के लिए तैयार नहीं हुए। और हम चेतावनी देना चाहते हैं कि जो एक हफ्ता के अंदर यदि हमें सकारात्मक न्यूज नहीं आएगी तो अब तो शुरुआत नहीं, अब शुरुआत होगी लड़ाई की।
शुरू से लेके आज 170 72 दिन हो गए, लगातार हम लोग आंदोलन कर रहे हैं और ईको गार्डन से बाहर आकर बाहर सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं।
जब हमारे साथ ये हमारा समाज पूरा आया तब जाके YOGI बाबा की और लोगों की जो भाजपा सरकार में मंत्री हैं आंखें खुली। यहाँ तक कि अभी हमें खुद डर लग रहा है, क्योंकि अभी अगस्त में माननीय मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट करके दिया था अपने ट्विटर हैंडल से कि आपका मामला 7 दिन में निस्तारित होगा। आज हमको फिर आश्वासन मिला है कि आप लोगों का मामला सॉल्व होने वाला है। ठीक है, जब तक जियो नहीं जारी होगा, जब तक हम लोगों को एकदम लिस्ट में नाम नहीं होगा, तब तक हम लोग हटेंगे नहीं। और मैं एक चीज़ यहाँ पर कंफर्म कर देना चाहता हूँ कि हमारे जितने भी संघर्ष के साथी हैं सबको यहाँ पे न्याय मिलना चाहिए, नहीं तो हम लोग यहाँ पर डटे रहेंगे और जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक यहाँ से जाएंगे नहीं।
69,000 आरक्षण पीड़ित का विद्यार्थी हूँ, लेकिन आज जैसा कि ट्वीट करके केशव प्रसाद मौर्य ने भी बोला और हर जगह से भी न्यूज़ आ रही है पॉजिटिव हमारे लिए, लेकिन हम जब तक जियो देख नहीं लेते, लिस्ट में अपना नाम नहीं देख लेते, तब तक इस ईको गार्डन की धरती को छोड़ के जाने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये 177 दिन की हमारी तपस्या है। और क्या बताएं कैसे जीवन यापन कर रहे हैं यहाँ पे। हम लोग इतना मजबूर हैं आज कि रोडों पे भिक्षा मांगने के लिए मजबूर हैं, अपना जीवन यापन करने के लिए, अपनी संघर्ष को चलाने के लिए हम भिक्षा मांगने के लिए भी मतलब राज़ी हैं। लेकिन हमें सरकार से उम्मीद है, क्योंकि सरकार ने आश्वासन दिया था, कमेटी बनाया था कि हम आपके राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को मानेंगे, और कहीं ना कहीं इन्हें मानना भी पड़ेगा, क्योंकि खुद मोदी सरकार द्वारा बनाया गया राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट है जो हमारे पास है। 2 साल मुकदमा चला, 2 साल हमने दिल्ली में झेला उसको, लेकिन आज हमारे पास वही एक विकल्प है। जबकि बीजेपी के प्रवक्ता आके हम लोगों को गुमराह करते हैं, लेकिन हमें माननीय अपने मुख्यमंत्री YOGI आदित्यनाथ पर पूर्ण भरोसा है कि वो हमारे साथ न्याय करेंगे।
ब्यूरो रिपोर्ट, JMD Khabar.